हेलो एवरीवन, मैं हूँ Priya M G from Rajarani coaching. आज हम कुर्ती के साइड कट में piping कैसे लगाना है वो देखेंगे। पर piping का वीडियो ऑलरेडी हमने बना लिया है, पर ये वाला वीडियो इसलिए यूनिक है क्योंकि हमारा जो फैब्रिक है कुर्ती का उसी से हम कवर करने वाले हैं, ताकि सिर्फ हमारे बीच में piping ही दिखे। तो यस, इसका फिनिशिंग अभी हम देखेंगे कि उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप बनाना है। यहाँ पे हमारा हिप वाला पार्ट है तो वहाँ तक तो हमारी स्टिच लग गई होगी, यहाँ पे हमने लोक भी लगा दिया होगा। ओके, अब इसका एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो आप आपके हिसाब से रख सकते हो, पर जब हमें piping को यही फैब्रिक से कवर करना होता है तो आपका फैब्रिक 1.25 से ज़्यादा होना चाहिए, यानी 1.25, 1.5 इंच, 1.75 हम रख सकते हैं। अब वो किसके ऊपर डिपेंड है कि हमें कितना रखना है, तो उसको हमें कितनी टाइम फोल्ड करना है। जैसे कि फोल्ड हमारा इस तरह से दो टाइम होने वाला है। अगर हमें हाफ इंच पे स्टिच चाहिए तो हमें हाफ इंच इंटू थ्री कर देना है, तो हमें कितना मिलेगा, वन एंड हाफ इंच। तो यहाँ पे हमने गैप रखा है वन एंड हाफ इंच का। अगर यहाँ पे आपका वन एंड हाफ इंच जितना फैब्रिक नहीं है, सिर्फ आपका वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव है तो भी चलेगा। तो आपका हाफ इंच, फिर भी आपकी स्टिच हाफ इंच पे ही लगेगी, तो हाफ इंच आपका कवर में जाएगा, हाफ इंच आपका बाहर दिखेगा और फोल्ड सिर्फ आपका पॉइंट ट्वेंटी फाइव होगा। तो इसी तरह से हमें जितना स्टिच में जाने देना है उतना हमारा यहाँ पे साइड में फैब्रिक होना ज़रूरी है। अब यहाँ से हम पहले piping लगाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से piping रेडी कर दी है। अब piping हमें कहाँ पे लगानी है, तो जैसे हमने यहाँ तक स्टिच लगाई हुई है तो वहाँ से हम फैब्रिक को ऐसे अंदर की साइड रख के प्रेस लगा देंगे। यहाँ पे जितना गैप है उतना ही गैप हमें यहाँ पे रखना है और प्रेस लगा देनी है। तो इस तरह से हमने प्रेस लगा दी है दोनों साइड। तो ये मेरा राइट फैब्रिक है, तो राइट के ऊपर ही हमें रख के piping लगानी है, ये हमारी रॉन्ग साइड है। अगर समझो कि आपकी कुर्ती में अस्तर है तो उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको पहले अस्तर अटैच कर ही देना है, उसके बाद में आपको piping लगानी है। तो यहाँ पे हम piping को रखेंगे और हमें स्टिच लगानी है। और स्टिच लगाते वक्त हमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जहाँ पे भी हमारी प्रेस की घड़ी है वहाँ पे हमारी स्टिच लगनी चाहिए, piping हमारी अंदर की साइड रहनी चाहिए। तो यहाँ से हम स्टिच लगाना स्टार्ट करेंगे।
यहाँ पे हमारा पॉइंट आ गया है, तो यहाँ से हम पाइपिंग को टर्न करेंगे, पाइपिंग को हमें कट नहीं करना है। तो हमारा मार्जिन हमारी स्टिच से थोड़ा सा दूर रहना चाहिए, जैसे कि पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना, तो उतना मैं दूर रखूँगी। यहाँ से पाइपिंग को हमने इस तरह से फोल्ड कर दिया है। अब स्टिच को हम कंटिन्यू लगाएंगे। यहाँ पर हमें लॉक लगा के स्टिच को एंड कर देना है। अब यहाँ से ही वापस हम स्टिच लगाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से पाइपिंग को हम टर्न करेंगे, पाइपिंग के एकदम नज़दीक से स्टिच लगानी है। डन। तो जिस तरह से हमने वन साइड पाइपिंग लगाई उसी तरह से सेम टू सेम हमने दूसरी साइड भी पाइपिंग लगा दी है। यहाँ पे हम लॉक लगा के स्टिच को एंड करेंगे और यहाँ पे जितना भी पाइपिंग एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर देंगे। ओके, अभी देखो कि हमारा यहाँ पे जो भी फैब्रिक एक्स्ट्रा है उसको हम फोल्ड करेंगे। तो पहले हम हाफ इंच फोल्ड करेंगे क्योंकि मैंने यहाँ पे हाफ इंच का गैप रखा है। अगर आपका गैप पॉइंट ट्वेंटी फाइव है तो आपको सिर्फ पॉइंट ट्वेंटी फाइव ही फोल्ड करना है। तो अभी हम हाफ इंच फोल्ड करेंगे, वापस एक बार हाफ इंच फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें स्टिच लगा देनी है। तो इसी तरह से सेम हम हाफ इंच फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पे हमें स्टिच लगाते जाना है। तो जहाँ तक हमने पाइपिंग लगाई हुई है वहाँ तक हम इसी तरह से स्टिच लगाएंगे। यहाँ पे हमें लॉक लगा के स्टिच को एंड कर देना है। अब इसी तरह से सेम टू सेम हम दूसरी साइड भी स्टिच लगा देंगे। तो यहाँ हम ऊपर से ही स्टिच लगाना स्टार्ट करेंगे। तो हाफ इंच फोल्ड करेंगे, हम वापस एक बार हाफ इंच फोल्ड करेंगे। और जब हम फैब्रिक को फोल्ड कर रहे हैं तब हमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि हमारा फैब्रिक पाइपिंग के ऊपर नहीं चला जाना चाहिए और पाइपिंग से इतना दूर भी नहीं रहना चाहिए। हम एकदम कट टू कट रखेंगे, सिर्फ हमारी पाइपिंग दिखनी चाहिए। डन। इस तरह से हम यहाँ पे लॉक लगा के स्टिच को एंड करेंगे। यहाँ पे देखो कि इस तरह से हमने स्टिच लगा दी है। अभी जो हमने यहाँ पे लास्ट में स्टिच लगाई तो इस तरह से हमारा कवर ही हो गया है। ये हमारा पीछे की साइड वाला पार्ट है, ये हमारा फ्रंट साइड वाला फैब्रिक है। तो इस तरह से अब हमारा फोल्ड हो चुका है, सिर्फ हमें इसको फोल्ड ही करना है और यहाँ पे हम स्टिच लगा देंगे। और यहाँ पे हमारा फैब्रिक भी ऑन फोल्ड होगा, सिर्फ जहाँ पे ऑन फोल्ड है वहाँ पे हमें स्टिच लगा देनी है।
और जहाँ तक हमने लॉक लगाया हुआ है वहाँ से हम स्टिच को क्रॉस टर्न करेंगे और वापस हम यहाँ से स्टिच को क्रॉस टर्न करेंगे। जहाँ पे हमने इतना स्ट्रेट लिया है वहाँ तक हम क्रॉस स्टिच लेके जाएंगे और यहाँ से हमें वापस स्टिच को टर्न कर देना है। और इसी तरह से हम कंटिन्यू नीचे की साइड भी स्टिच लगा देंगे, लॉक लगा के स्टिच को एंड करेंगे। अब देखो कि यहाँ पे जो मैंने पॉइंट बनाया है उसकी जगह पे अगर आपको स्ट्रेट स्टिच लगानी है तो आपको ये वाली स्टिच को यहाँ हाफ इंच ऊपर लेके आना है, फिर स्ट्रेट, फिर वापस नीचे। अगर आपको कोई राउंड शेप बनाना है तो आप राउंड शेप भी बना सकते हो। अभी हम इसका फाइनल लुक देखेंगे। अभी हमने कुर्ती के साइड कट में पाइपिंग कैसे लगाना है उसका स्टेप बाय स्टेप वीडियो पूरा देखा है। तो यहाँ पे आप इसका फाइनल लुक यानी इसका फिनिशिंग आप देख सकते हो कि हमारा पॉइंट जो है वो एकदम परफेक्टली कवर हुआ है। ओके, यहाँ पे हमारा एकदम परफेक्ट फिनिशिंग के साथ पाइपिंग रेडी होगा। और इसी तरह से सेम हम इसका बैक साइड वाला भी फिनिशिंग देखेंगे। तो आप बैक साइड वाला भी फिनिशिंग देख सकते हो कि यहाँ पे भी हमारा पॉइंट एकदम परफेक्टली कवर हुआ है। और एक चीज़ कि यहाँ पे हमारा जो फैब्रिक है कुर्ती का वही फैब्रिक से हमने कवर किया है ताकि बीच में सिर्फ हमारी पाइपिंग ही दिखे और यहाँ पीछे की साइड हमारी दो स्टिच दिखेगी पर फ्रंट में तो सिर्फ हमारी सिंगल स्टिच ही दिखेगी। अभी हमने कुर्ती के साइड कट में पाइपिंग को कैसे लगाना है उसका स्टेप बाय स्टेप वीडियो देखा। तो आप सबको इसकी मेथड कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक और शेयर कर सकते हो।